सुपरवाद प्यारे बच्चों आज हम कब्चाती विशरिक सास्केट पाठ आज अस्टमा पाधः संपर्दान कारकम संपर्दान कारत जिसकी जो चतुर्थ विवक्ति में चलता है विवक्ति जिसकी है चतुर्थ ठीक है में संपर्दान कारत चतुर्थ भक्ति में चलता है जिसका चिन है को या के curt को जो हम वहार के बनाते हैं इस जिसमें को और कार्ट करनें के लिए आ जान्याइक कार्थ करनें heb लाटता है rahat सबते हैं सब्सक्राय आजिए इसका साव के पतलें हैं वहाँ समपर्दान कालक होता है मैंने पढ़ा है कि वीदिए in जो देखे सब्सक्रिप्ण 65 ecos ख़ önसे सब्सक्राइब शmmy उसका जिन है को और को देख़ीन है कि समपर्दान कालक जो को बीगिस्ति निग्क किस परकार से चलता है उसको हम आपको बताने का प्रयास करेंगे सब से पहले यहांपे में आप थे कुल ए घृत carrier है रिद्वेथ सब से पहले एख़न कर्सेंग बंदर session Lesson 100 we UP का सब्सक्क्रार को है कि इस परकार से दूसरा है कि सटार्श इंड़नींद दूसरा है अब इसत्रिली में शंपर्टान था रवे कलता है जैसे सब्द है परिचार के परिचार का भ्याम परिचार के भ्याव ठीक है अब है दूसर सब्सक्राइब चटके जटका भ्याम जटके भ्याव अब है नपुन्चक लिंग में किस परकार से चलते हैं है प्राइना बोल्चक लिंग में निर्जिब बस्तों का ही परियोड को द history द्रिखाओ मुकुटाय मुकुटब्याम न्युकुटब्याम इस परकार से चत्रकार भ्यवक्ति में को लिए एक लिए इस परकार से रोब चलते हैं पुलिंग इस त्रिलिंग और इंब देखते हैं कि इस परकार से वागी किस परकार से बंते हैं गे जाए आप बिवक्ति में संपरदान कारख में आप मेरे साथ बुख पर देखेंगे ओके आईए मेरे साथ पढ़ेंगे पाठ आठ है अस्तम पाठ संपर्दान कारकम चर्थुत्विभक्ति के अंदर चलता है मैंने आपको भी बताने का परियास किया कोर के लिए इसके चिन है ठीक है ये किस परकार से पुलिंग इस्तिलिंग और नपुन्शकलिंग में चलते हैं ये आप देखेंगे अध्यापिका चात्राय पारितोसम ये अच्छति अध्यापिका चात्रों को पुरुषकार देती है पारितोसम का अर्थ है पुरुषकार ठीक है देती है तो अध्यापिका चात्रों को पुरुषकार देती है को सब्दा आ गया ठीक है दूसरा है सा बालि का भ्याम मतलब बालेकाओं बालेकाओं एक से अधिक बालेकाओं के बात मिष्टानान मतलब मिठाईयां देती है तो के लिए आगे है चतुर्विवक्ति आगे अब है आगे देखेंगे और सेंटेंज अम्बा पुत्राय भोजनम पचती अम्बा मतलब माता पुत्राय मतलब पुत्र के लिए एक चतुर्विवक्ति हो रहे के लिए सब्दारा भोजनम मतलब भोजन पचती मतलब पकाती है माता पुत्र के लिए भोजन पकाती है तो के लिए आ गया है पुत्राय मतलब पुत्री के लिए पुत्राय मतलब लाता है तो के लिए आ गया? पिताब पुत्री के लिए पुस्तक लाता है के लिए क्या हो गया? चतुर्विवक्ति इसमें क्या है? चतुर्विवक्ति है अध्यापक हा चात्रा है चात्रा है पारितोसम यच्छती अध्यापक मलब सिख्चक अध्यापक चात्रा है मलब चात्र के लिए पारितोसम मलब पुरुषकार देता है यच्छती मतलब देता है पारितोसिसकार्थ मैंने बताया पुरुषकार ठीक है अब आगे देखेंगे चात्र पढ़ने के लिए पढ़ने के लिए पढ़ने के लिए चत्र बिवक्ति है पढ़ने के लिए जाते हैं तो छात्र पढ़ने के लिए बिद्याले जाते हैं, के लिए आगे इसमें, छात्र पढ़ने के लिए बिद्याले जाते हैं, के लिए चतुर्विवक्ति, निर्पहा याचकाय धनम यच्छति, मतलब निर्पहा याचकाय धनम यच्छति, मतलब निर्पहा मतलब राजा, निर याचकाय मतलब बिकारी के लिए धनम मतलब धन यच्छती मतलब देते हैं तो याचकाय का मतलब होता है बिकारी जो याचक होता है जो मांगने वाला होता है ठीक है राजा बिकारी को धन देते हैं तो को आगे है समी माता पुत्राय दुगदम ददादी माता पुत्र के लिए माता पुत्र के लिए पुत्राय मतलब पुत्र के लिए चतुर विवक्ति है दुखदम मतलब दूद ददाती मतलब देती है अब आगे देखेंगे अध्यापकम अध्यापक हा चात्रभ्यम ग्यानम यच्छती अध्यापक चात्रभ्यम मतलब बहुसे चात्रों की बाद हो रहे हैं चात्रभ्यम मतलब चात्रों के लिए चात्रों को ज्यान देता है ज्यानम मतलब ज्यान यच्छती मतलब देते हैं अध्यापक चात्रों को ज्यान देते हैं बहुत से चात्रों के बाद हो रहे है चात्र एक बचन है चात्रों बहुत बचन है ठीक है ओयम मालाभ्याँ पुस्पान त्रोट याम हाँ त्रोट याम हाँ तो ओयम मतलब हम सब मालाभ्याँ मतलब मालाओं के लिए मालाभ्याँ मतलब मालाओं के लिए पुस्पान मतलब फूल त्रोटियाम मतलब तोड़ते हैं ठीक है अब है आगे जनकह पुत्रभ्यम फलान ददाती जनकह जनकह मतलब पिता पुत्रभ्यम मतलब एक से अधिक पुत्रों के बात हो रहे है जनकह पिता पुत्रों ठीक है फलान फल पुत्रों के लिए पुत्रों के लिए एक से अधिक पुत्रों के बात हो रहे है जनकह पिता पुत्रों के लिए फलान मतलब फल ददाती मतलब देते हैं या देता है तो पिता पुत्रों के लिए फल देता है अब आगे हैं अहम लेखने भ्याम रूपी कानी यच्छामी अहम मतलब स्वयम मैं ठीक है लेखने भ्याम मतलब कलमों एक से अधिक पैन की बात हो एक से अधिक कलम की बात हो एक की नहीं एक से अधिक पैंसे यच्छा में मतलब देता है तो मैं कलमों के लिए रुपए देता हूँ अब दूसरा है तो बालक मतलब बालक गेंदों के लिए एक से अधिक जिसको हम बाल कहते हैं बाल कहते हैं बालक मतलब गेंदों के लिए रोता है क्रदती मतलब रोता है दूसरा है राम हाँ कीड़ काब भ्याम रुपए कान यच्छती राम मतलब राम कीड़ काब भ्याम मतलब खिलोनों के लिए रुपए कान मतलब रुपए यच्छती मतलब देता है राम खिलोनों के लिए रुपए देता है के लिए चतुर बिवक्ति किड़ा का भ्या मतलब इसमें चतुर बिवक्ति है अब है आगे यह आप देख सकते हैं यहाँ पे चितर के मात्यम से भी देख सकते हैं मालाकारा बालिकाई पुस्पानी तोट यती मतलब मालाकार माली माली वो होता है जो बगीचे में फूलों की देख बाल कर रहा है यहाँ पे उसको माली केते हैं मतलब एक से अधिक लड़की के बात हो रही के यहां पर माला का लड़की के लिए पुश्व तोड़ता है तो इस लड़की के लिए के लिए कि यहां पर सब्दो हो रहा है दूसरे के लिए ठीक है ओयम पुस्तकाब्याम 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 पुस्तका फलाब्याम मतलब फलों के लिए एक से दिक की बात हो रही है चतुत विवक्ति फलाब्याम आपणम मतलब बाजार गच्छती मतलब जाते हैं लोग फलों के लिए बाजार जाते हैं तो इस परकार से आप नहीं देखा होगा प्यारे बच्चों चित्रों के माध्यम से भी यह हां पर चित्र भी माध्यम से आप समझ सकते हैं और किस परकार से के इसको समझाने का परियास क्या आप इसको बुक में अच्छी तरीके से समझने के क करेंगे ओके थाइंक यू